जैकब ऑल्टेस में आप सब का फिस्य स्वागत है तो दोस्तों आज हम देखेंगे कि बिना मिट्टी के कैसे खेती की जा सकती है जिसको स्वाइल लेस फार्मिंग कहते हैं तो इसमें आप देख रहे हैं कि यह जो बड़े पाइपों में खीरे का पोधा लगाया हुआ है तो आइए जानते हैं ऐसे लगाने से आपको कितना फायदा होगा कितना आमदानी होगा कितना खर्चा होगा और इसको हम घर पे कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं तो हमारे साथ हैं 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 तो हैमंद सर से पूछ कर हम जानते हैं यह कितना किफायती है या कितने फायदेमंद है सर यह हमने लिए जो वेस्ट पड़े हुए पाइप्स थे हमारे बास जो चार इंची पाइप है वो लिया उसको उमने होल किया इसके हमदर कट कर दिया और कट करने के बाद इसको हमने एक पाइप के अंदर हमने 15 के करीब होल निकल ले जिनरे से हमें alternative और बीच में से एक बीच में नाग शुछे उपर आराम से चुछ इन फे पूल आ चुका है इस पर खीरे भी लग चुके हैं यह देखिए अच्छा यह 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 इग ज़िए अपने क्या रखखा हुआ है यह गिलास के अंदर हमने कोको पीट अच्छ वर्मीकोलाइट और परलाइट यह ईसके तीन चीजों को मिला कर इसको इसमें अमने फिल निए ताकि इसकी रूट को ब्लाइं और इसकी रूट सूब पहान है अञा हुआ है जो पानी आप इसमें फ्लो करते हैं उस ही क्या साथ waar आडेलेबल यह जो थीन्हों छीज यह है यह Lee अवेल सूब जो भी यह पेस्टिसाइड वगरा बेचते हैं उनके पास उनके बास होगा इस तरीके से यह काफी उनके लग चार पाइप हैं तो आपके पास में यह साथ पुद्धे पंजटते हैं और इन पे जो अगर एक एक खिरा बीम लगता है यह अल्टरानेट लगता है तब भी ज़ दस-पंदरा दिन में आराम से यह बढ़ जाएंगे तो अगर घर में यह तैयार करना अराम से त्यार हो सकता है इसमें कैसे करें फिर यह हमने देसी जुगारी बनाया हुए सारा यह पाइप बैंबूस नहीं पर पाइप को सर्फ लोप में देना इसको ताकि पानी का फ्लो अधर दे दिया लाश्ट में और फिर लाश्ट में यह क्या हुआ कि कनेक्ट कर दिया इसके साथ में पाइप के साथ अच्छा इसमें सारा पानी वापिस और सारा बानी रीषाइक अच्छा अच्छा दुबारा फिर यह इसमें आपने यह जो गड़ दग गया है अच्छा यह पानी फिर इसमें इस्टोर होगा दुबारा और इसमें क्या क्या रखा है सर आपने इसमें अच्छा यह सारा पानी एकदम ना गिरा है से लिए आपने क्या किया है इसके अंदर से इसका जो वेस्प निकलता थोड़ा सा जो कोको पीटारा वो इसमें ना गिरे और मोटर म और बाकी multiple nutrients रहते हैं, वो मिलते हैं, बट हमने इसमें सारा देसी काम ही रखा है, इसमें वर्मी कम्पोस्ट का जो निकलता है, वेस्ट वाटर, तो उस पानी को हम ऐसे, ऐसा पैस्टिसाइड भी यूज करते हैं, और ऐसा इस जो क्या कहते हैं, और इसको क्या कहते हैं, क्या क अधके सारे content होते हैं, इसलिए इसको पोदों को और ग्रोथ मिलती हैं, तो मतलब एक तरही के सही यह आप इसका छिड़काओ करते हैं, इस प्रे करते हैं, वो मतलब अलग से होती है, तो सिर्फ गवधणर की स्प्रे भी करते हैं और इसमें पानी में भी यूज किया उसको ताकि इसमें कीडे भी ना लगें और पानी को भी न्यूट्रेंट मिलते रहें तो कितनी बार मतलब इसकी पानी की सप्लाई करते हैं आप दो या तीन बार आज कल गर्मिया हैं गर्मियों के अंदर हम इसको कम से कम नितो एक एक घंटे के लिए चार बर चलाते हैं अच्छे यह जैसे यह ग्रीन हाउस टाइप का आपने बनाया हुआ है उपर इस धंटे बना हुआ हमारा जो फोल्डेबल है जो फोल्ड भी हो जाता है प्लस आजकल धूर बहुत तिक होती है और इसलिए हमने इसको लगाया ताकि पौदे जल ना जाएंगे तो इसका मतलब यह मतलब इसके जाएंगे, बहुआ हमें ना जाएंगे, बहुत बहुत नो का रहाव कि पीशिएयों यह दीन है भी जाते हुआ दामाटन बेना अन गगन में में वर्टेमिक मैंवा जाएंग कोई ऐसमamede को उटनके एक एधनीय के लिए मुझका लगता है को इसमें आपने टो मे को ऑगा है तर्वाइद jsि मोगना लगा अगरे Hz. आपने वेस्ट नहीं लिया है मैंने दो इसमें से बूल्ड राप फैविकोल का पढ़ा था यह पाइप वेस्ट पढ़े थे गंदे पाइपे तूटे हुआ हैं यह यह तो पाइप हमने यूज किया हुआ है और मैंने इसके ऊपर अभी तक कोई पैसा नहीं लगा हुआ है कुछी यह उपने था प्रख शोड के लिए कि को आप मों इसने मुत नहीं जोड़ा है। इसमें पूपक नाडना के लिए मासरा इस उपने को नहीं जोड़े था हुए। कर सबिए पूर्ट बांच्वरा जाहां है कि अबरें को और शक्त पूर्पाय और पर थो पूर्धाकम पिर को सब्सक्राइब आपको इसके लहे, और परिढ़ जो मार्केर से गलास मिलते हो या इसी टाइप के घ्लास आंते हैं नहीं नॉर्मल गॉल आपे उंको वो फिर एक अट्रीम के साथ साथ उसको गरं करके उसको होल करनेむ तो आपने देखा दोस्तों के किस तरह से यह हाइड्रोपोडिक जो टेक्लोजी से आप बिना मिट्टी के सिर्फ पानी के सहारे और कुछ न्यूट्रिशन उस पे मिला के उसी पानी को बार-बार रिसेक्ल करके खीरा टमाटर बहेंगन पालग लेटी उसे बहुत सारे फसल अ ना के बराबर लागत है आपके पास अगर पुराने ट्यूब हैं तो इस तरह से आप यूज कर सकते हैं यह वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो एक लाइक दीजिए और मेरा चैनल को सब्सक्राइब करिए यह वीडियो देखने के लिए आप सब को धन्यवाद